हेलो बच्चों, अगला ट्यूटोरियल स्टार्ट कर रहे हैं। इसमें ना पिछले वाला ट्यूटोरियल जो भी मैंने अपलोड किया उसके अंदर हमने ना इनडेफिनेट इंटीग्रल कवर कर लिया। अब आते हैं डेफिनेट इंटीग्रल। सबसे पहली बात आती है डेफिनेट और इनडेफिनेट में फ़र्क क्या होता है। अभी तक हम किसी भी फंक्शन का इंटीग्रेट करते थे तो बेसिकली मतलब होता था हम ऐसा फंक्शन ढूंढते थे कि जिसका डेरिवेटिव एफ एक्स हो, है ना, इसलिए हम इसको कहते थे एंटी डेरिवेटिव। तो डेफिनेट पार्ट के अंदर सिर्फ ये होता है कि यहाँ पे इंटीग्रल तो वही रहता है, बिल्कुल वैसे ही होता है, बट यहाँ पे with in the certain limits हम इंटीग्रेट करते हैं। मतलब यहाँ पे एक लोअर लिमिट होती है और ये अपर लिमिट होती है और हम इसको इंटीग्रेट करते हैं, राइट। तो बेसिकली अप्रोच तो वही रहती है कि भाई देखो अगर एफ एक्स का integration f x plus c है तो इसका भी तो यही आएगा एफ एक्स प्लस सी। बस हम ये क्या करते हैं, by fundamental theorem of integration हम इसमें नॉर्मली इंटीग्रेट करने के बाद इसको लिख देते हैं upper limit minus lower limit, यानी इसको लिख देते हैं एफ ऑफ बी, मतलब एक्स की जगह पहले बी पुट कर देते हैं, फिर माइनस एफ ऑफ ए, मतलब लोअर लिमिट पुट कर देते हैं जहाँ जहाँ एक्स आ रहा है। तो आप नोट करोगे कि ना सी तो कांस्टेंट है, दोनों में आता है, इसलिए हम इस, इसको कैंसिल आउट कर देते हैं। तो इसलिए हम क्या करते हैं डेफिनेट पार्ट के अंदर सी को लगाते ही नहीं क्योंकि वो दोनों में सेम आता है, इसलिए माइनस हो जाता है। ये तो ये बेसिकली बात के भी हम करते क्या हैं। अब डेफिनेट इंटीग्रल को सॉल्व करने के लिए दो अप्रोच होती है, एक होती है लिमिट सम और एक होती है डायरेक्ट अप्रोच। मैं पहले बट आगे जाने से पहले पहले आपको मीनिंग समझाऊंगा कि अगर हम किसी भी फंक्शन को इंटीग्रेट कर रहे हैं between a to b with respect to d x, इसका मतलब क्या है। देखिए इनडेफिनेट इंटीग्रल का मतलब होता है फैमिली ऑफ कर्व, जो हम कर्व की डेफिनेशन अलग पढ़ते हैं। प्लस सी का मतलब एक कर्व की फैमिली है अलग अलग, किसी में प्लस वन है किसी में प्लस टू है। बट डेफिनेट इंटीग्रल एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, ये कुछ रिप्रेजेंट करता है और इसको हम चैप्टर नंबर एट में भी कैरी फॉरवर्ड करेंगे। इसका मतलब होता है कि अगर मेरे पास कोई भी फंक्शन है ना, कोई भी फंक्शन एफ एक्स है मान लेते हैं, ये एफ एक्स फंक्शन है, अगर हम इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं बिटवीन ए टू बी, इसका मतलब है ये एक्स की लिमिट है। इसका मतलब मैं अगर मैं किसी फंक्शन को इंटीग्रेट कर रहा हूँ एक्स ए से लेके एक्स बी तक with respect to d x, तो बेसिकली मेरा मतलब है कि मैं एक्स इक्वल टू ए से एक्स बी तक अगर मैं किसी फंक्शन को इंटीग्रेट कर रहा हूँ विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो हम उस एक्सिस के साथ वो कर्व कितना एरिया बना रहा है वो निकाल रहे होते हैं। इसका मतलब ये है, यानी ये इसकी ज्योमेट्रिकल इंटरप्रिटेशन है दैट कि अगर मैं किसी फंक्शन को किसी भी एक्सिस के से रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट करता हूँ तो वो कर्व उस एक्सिस के साथ कितना एरिया बना रहा होता है, that is we are finding out. तो ये इसकी एप्लीकेशन है। यानी अगर मैं आपको बोलूँ ना कि मैं अगर one to two x square को इंटीग्रेट कर रहा हूँ तो इसका मतलब क्या है कि y equal to x square एक कर्व है और हमें पता है ये पैराबोला होता है। तो अगर मैं y equal to x square को इंटीग्रेट कर रहा हूँ और वन से टू के बीच में, तो एक्स वन और एक्स टू के बीच में ये कर्व कितना एरिया बनाएगा हम वो निकाल रहे होते हैं बेसिकली ये।
हम निकाल रहे होते हैं। ठीक है बच्चे, तो ये हमारा एक्स एक्सिस हो गया। तो वन से टू के बीच में जितना भी एरिया बना रहा होता है वो हम निकाल रहे होते हैं। यानी क्या मतलब हुआ कि we are integrating any function, कोई भी फंक्शन को अगर हम इंटीग्रेट करते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, तो पहली बात वो उस एक्सिस का एरिया बनाएगा। अगर वाई के रिस्पेक्ट में इंटीग्रेट कर रहे होते तो वाई एक्सिस का एरिया बनता, और यहाँ पे जो लिमिट होती है उन लिमिट के बीच में हम एरिया निकाल रहे होते हैं। तो इसको ना इनडेफिनिट पार्ट को, को मॉडिफाई जो हमने किया लिमिट्स लगा के, तो इसको सॉल्व करने की दो अप्रोच होती है। एक होती है लिमिट सम, जो आपका इस बार डिलीट हो चुका है। लिमिट अप्रोच का मैं ज़्यादा आइडिया नहीं दूंगा, उसमें भी क्या होता है लिमिट सम के अंदर हम जब एरिया निकालते हैं, मतलब किसी फंक्शन को इंटीग्रेट करते हैं ए से बी तक, तो हम उसको ना स्मॉल स्मॉल रेक्टेंगल में स्लाइस कर देते हैं, इस तरह से स्मॉल स्मॉल रेक्टेंगल में स्लाइस कर देते हैं। ठीक है, स्मॉल इसलिए करते हैं क्योंकि ये जो एज वाला पार्ट है ये नॉर्मल बन जाए, जितना क्लोज करोगे उतना वो रेक्टेंगुलर पार्ट लगेगा, और उसके बाद उन सारे रेक्टेंगल का एरिया ऐड कर देते हैं। तो हमारा ऐड करने के बाद इंटीग्रेट निकालने का जो फॉर्मूला आता है वो आ जाता है a to b f x d x is equal to limit h tends to zero h times f of a plus f of a plus h and so on, और फिर हम इसको वैल्यूज़ को पुट कर देते हैं। ये हमारा होता है लिमिट सम, बट 2020-21 में लिमिट सम डिलीट हो चुका है, तो यानी ये टॉपिक तो हम डिटेल में नहीं करेंगे, इसका मैं अलग से ट्यूटोरियल लिमिट सम का डाल दूंगा जिनको समझना हो। अदरवाइज़ इसकी दूसरी अप्रोच क्या होती है, कभी भी डेफिनेट पार्ट को सॉल्व करने की दूसरी अप्रोच होती है कि हम इसको नॉर्मली इंटीग्रेट करेंगे जैसे करते आए हैं, और उसके बाद upper limit minus lower limit कर देंगे। यानी हम इसमें दूसरा approach fundamental theorem of calculus क्या है कि हम एफ एक्स का इंटीग्रेशन निकालेंगे। मान लेते हैं इसका integration capital F x plus c आ गया, और इंटीग्रेट करने के बाद इसमें upper limit minus lower limit कर देंगे, तो ये बन जाएगा f of b minus f of a. दूसरी बात जो इंपॉर्टेंट है कि जब भी हम इंटीग्रेट कर रहे होते हैं किसी फंक्शन को ए टू बी में, तो उस ए टू बी में वो फंक्शन कॉन्टीन्यूस होना चाहिए और डिफाइंड भी होना चाहिए। जैसे अगर मैं बोलूँ कि मैं ना माइनस वन से वन तक वन बाई एक्स को इंटीग्रेट करना चाहता हूँ, तो यहाँ पे प्रॉब्लम है कि ये वन बाई एक्स जो है ये ज़ीरो पे डिफाइंड ही नहीं है और इसके बीच में ज़ीरो आ रहा है, तो ऐसे फंक्शन को हम वैल्यू नहीं निकाल सकते। मतलब वो फंक्शन डिफाइंड भी होना चाहिए उस ओवर दी रेंज में। ठीक है, अब जैसे मैं बोलूँ रूट एक्स है, रूट एक्स को इंटीग्रेट करो माइनस टू से टू, फिर प्रॉब्लम है कि रूट टू तो माइनस नेगेटिव वैल्यू के लिए डिफाइन ही नहीं है, इसको हम इंटीग्रेट नहीं कर सकते। यानी ये फंक्शन डिफाइंड भी होना चाहिए और कॉन्टीन्यूस भी होना चाहिए उस पूरे इंटरवल पे। तो यहाँ ये डिफाइंड ही नहीं है, यहाँ पे कॉन्टीन्यूस नहीं है ना, तो ऐसा कुछ नहीं होना चाहिए। तो अगर है तो फिर हम उसको इंटीग्रेट नहीं कर पाएंगे।
पहली चीज़, ठीक है। तो दूसरी चीज़ के एफ एक्स अगर ये इंटीग्रेट रिप्रेजेंट क्या करता है, basically it represent the area bounded by y equal to f x with respect to x between the limit a to b. अब इसके कुछ क्वेश्चंस करेंगे एनसीईआरटी के पहले और फिर हम उनको आगे फर्दर ले जाएंगे। अब एनसीईआरटी में कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। जैसे ये क्वेश्चन आप एक्स प्लस वन को इंटीग्रेट करोगे और फिर upper limit minus lower limit कर दोगे। जैसे पहला क्वेश्चन जो आया एक्स प्लस वन है, अब आपको ना एक्स प्लस वन का इंटीग्रेशन करना आता है, ठीक है। आप इसको दो तरीके से कर सकते हो। एक है कि एक्स का अलग कर दिया, x square by two, one का अलग कर दिया एक्स, और फिर upper limit minus lower limit. नहीं तो आप इसको एक्स प्लस वन को भी तो पूरा ले सकते हो कि इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा एक्स प्लस वन का स्क्वायर अपॉन टू। अब प्लस सी भी आता था, बट मैंने बोला डेफिनेट में आप प्लस सी मत लगाओ, आप सीधा ही सीधा पुट कर दो। यानी पहले हम एक्स की जगह जो आंसर आया है इसमें एक्स की जगह वन पुट कर देंगे तो वन प्लस वन हो जाएगा टू, टू का square by two minus lower limit put करेंगे, माइनस वन पुट करेंगे तो ज़ीरो बाई टू, तो आपका आंसर आ जाएगा फोर बाई टू, यानी पहले पार्ट का आंसर आ गया टू, यानी इंटीग्रेट किया और फिर upper limit minus lower limit कर दी। जैसे अगला क्वेश्चन देखते हैं। आई मेरे पास है one by two two three one by x. अब वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, वन बाई एक्स का इंटीग्रेशन होता है लॉग एक्स। अब आप इंटीग्रेट करने के बाद इसमें upper limit minus lower limit लिख दोगे, यानी पहले अपर लिमिट यानी log three minus log two. अब या तो यहीं छोड़ दो, बट अगर आपको प्रॉपर्टी लगानी है तो प्रॉपर्टी लगा सकते हो। लॉग थ्री बाई टू हो जाएगा log a minus log b से लॉग थ्री बाई टू, तो ये हमारा आंसर आ गया। मेरी बात समझ रहे हैं ना? नॉर्मली इंटीग्रेट करना है, फिर upper limit minus lower limit करनी है। थर्ड क्वेश्चन करें। अब थर्ड क्वेश्चन में भी जब आप इंटीग्रेट करोगे तो इंटीग्रेट करके क्या आएगा, four as it is, x cube का इंटीग्रेशन हो जाएगा x four by four minus five x cube by three, फिर उसके बाद six x square by two और फिर नाइन का नाइन एक्स। अब इसको सिंप्लीफाई करके पहले आप अपर लिमिट पुट कर दो टू और फिर लोअर लिमिट पुट कर दो। तो जब टू पुट करेंगे तो टू की पावर फोर हो जाएगा सिक्सटीन माइनस टू की पावर थ्री हो जाएगा eight, eight into four forty by three, ये काट देंगे थ्री पे और टू का स्कोर हो गया फोर, फोर थ्री द ट्वेल्व और फिर नाइन टू द एटीन और फिर माइनस वन करेंगे, माइनस वन करेंगे तो ये आ जाएगा आपके पास one minus five by three plus three plus nine, तो प्लस ट्वेल्व हो गया। अब इसको सॉल्व कर लेते हैं तो ये बन जाएगा अठारह और बारह थर्टी, थर्टी और सिक्सटीन फोर्टी सिक्स, फोर्टी सिक्स उसके बाद और यहाँ से आ जाएगा थर्टीन, तो फोर्टी सिक्स में थर्टीन गए thirty three minus forty by three और प्लस फाइव बाई थ्री, तो बन जाएगा minus thirty five by three. अब एल सी एल सी एम ले लो तो ये बन जाएगा ninety nine माइनस थर्टी फाइव तो नाइन्टी नाइन माइनस थर्टी फाइव करेंगे फोर सिक्सटी फोर तो सिक्सटी फोर बाई थ्री हमारा आंसर आ गया। इस तरह कर सकते हैं, ठीक है ना? मतलब नॉर्मली इंटीग्रेट करना और फिर upper limit minus lower limit कर देंगे। जैसे फोर्थ क्वेश्चन की बात करते हैं तो फोर्थ क्वेश्चन में हम कहेंगे भी हमें इंटीग्रेट करना है ज़ीरो टू फोर तो साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन तो हमें पता है क्या होता है, साइन टू एक्स का इंटीग्रेशन होता है माइनस कॉस टू एक्स और फिर टू एक्स का एंगल टू से डिवाइड कर देंगे और फिर पहले इसमें अपर लिमिट पुट कर देंगे। तो जैसे ही आप पाई बाय फोर पुट करोगे, मैं चाहता हूँ मैंने minus one by two common ही ले लिया, तो cos two into pi by four, तो ये बन जाएगा cos pi by two minus cos zero. अब कॉस नाइन्टी ज़ीरो होता है, कॉस ज़ीरो वन होता है, तो हमारा आंसर आ गया माइनस वन इस पार्ट का, और एक माइनस हाफ पहले ही बैठा है तो हाफ आंसर आ जाएगा। अब फिफ्थ पार्ट की बात करते हैं। फिफ्थ पार्ट में क्या होगा, zero to pi by two है, कॉस टू एक्स का इंटीग्रेशन क्या होगा, आपको होगा sine two x by two. अब इंटीग्रेट करने के बाद पहले अपर लिमिट पुट कर देंगे और फिर लोअर लिमिट पुट कर देंगे, तो वन बाई टू तो बाहर आ जाएगा, तो पाई बाई टू पुट करेंगे तो आ जाएगा आपके पास sine pi which is zero minus lower limit sine zero, तो आपका आंसर ज़ीरो हो गया। उसके बाद अगला क्वेश्चन देखते हैं सिक्स्थ। सिक्स्थ में ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन करना है, तो ई की पावर एक्स का इंटीग्रेशन तो ई की पावर एक्स होता है, और फिर इसमें upper limit minus lower limit put कर देंगे तो ये आ जाएगा ई की पावर फाइव माइनस ई की पावर फोर, है ना। सेवन्थ क्वेश्चन देखते हैं, तो बहुत सीधे सीधे क्वेश्चन है, वन मार्कर। टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है, टेन एक्स का इंटीग्रेशन होता है log of sec x, log x sec x लिख के अब हम इसे पुट कर देंगे पहले upper limit minus lower limit, तो आप कहोगे सेक पाई बाय फोर तो हो जाएगा रूट टू, तो आपका आंसर आ जाएगा log root two minus log sec zero, sec zero होता है वन और लॉग वन ज़ीरो होता है, तो हमारा ये आंसर आ गया, क्योंकि लॉग वन की वैल्यू ज़ीरो पुट कर सकते हैं। नहीं तो आप इसको टू की पर हाफ लिख के और लॉग की प्रॉपर्टी से हाफ आगे भी ले जा सकते हो, तो ये बन जाएगा one by two log two. तो इस तरह से क्वेश्चन कर सकते हैं, राइट। अब चलते हैं एट्थ क्वेश्चन पे। एट्थ क्वेश्चन भी बहुत डायरेक्ट है। अगर आपको ना सेक एक्स का इंटीग्रेशन पता होना चाहिए क्या होता है, सेक सेक एक्स का इंटीग्रेशन होता है log sec x plus tan x. उसी तरह से कॉसेक एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, minus log cosec x plus cot x या log cosec x minus cot x. तो हम दोनों में से कोई भी लगा सकते हैं। तो मैं लगा देता हूँ log cosec x minus cot x, ये लगा दिया, और फिर इसमें upper limit minus lower limit put कर दी, यानी नॉर्मली इंटीग्रेट करना है और फिर अपर लिमिट में से लोअर लिमिट को माइनस कर देना है। अब सेक पाई बाय फोर होता है root two, cot pi by four होता है one, minus lower limit ये बन जाएगा टू, क्योंकि सेक पाई बाय सिक्स यानी थर्टी डिग्री पे हाफ का हो रेसिप्रोकल टू होता है, और ये बन जाएगा रूट थ्री। अब आप log a minus log b की प्रॉपर्टी से इसको लिख सकते हैं root two minus one upon two minus root three, और रेशनलाइज भी कर सकते हो, नहीं तो ऐसे ही छोड़ दो। नाइन्थ क्वेश्चन देखो, a square minus x square की फॉर्म लग रही है, नहीं तो ये आपको पता है कि नाइन्थ क्वेश्चन में ना ये साइन इनवर्स एक्स का डेरिवेटिव होता है, तो यानी इसका इंटीग्रेशन साइन इनवर्स एक्स हो जाएगा। अब इंटीग्रेट कर दिया आप, upper limit minus lower limit put कर दो, तो sine inverse of one minus sine inverse of zero, sine के टेबल में वन आता है पाई बाय टू पे, जीरो होता है जीरो पे, तो आपका आंसर पाई बाय टू हो जाएगा। टेंथ क्वेश्चन देखिए, टेंथ क्वेश्चन डायरेक्ट है, टेंथ क्वेश्चन भी इंटीग्रल होता है, किसका होता है ये? टेंथ क्वेश्चन होता है टेन इनवर्स एक्स का, राइट। तो टेन इनवर्स लिख के इंटीग्रेट में upper limit minus lower limit put कर देते हैं, तो tan inverse of one pi by four minus tan inverse of zero, तो पाई बाय फोर आपका आंसर आ जाएगा, है ना। अब चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन पे। इलेवेंथ क्वेश्चन तो फॉर्मूला होता है, है ना। Eleventh question two two three d x x square minus a square, seven point four x में पढ़ा था फॉर्मूला। इसका फॉर्मूला होता है one by two a, a one है, log of x minus one upon x plus one, integrate कर दिया। अब इसमें पुट कर दो लिमिट, पहले हम पुट करेंगे थ्री, तो ये आ जाएगा लॉग, मैं ना वन बाई टू बाहर ही ले लेता हूँ क्योंकि दोनों में आएगा, log three minus one two और three plus one four minus, अब टू पुट करेंगे तो two minus one one by three, तो ये बन गया log one by two minus log one by three. अब लॉग ए माइनस बी से जब आप लॉग ए बाई बी करोगे इसको, तो ये आपका आंसर आ जाएगा one by two log three by two, और ये हमारा आंसर हो गया। अब देखते हैं, मतलब इससे ना आपकी इंटीग्रेशन भी रिवाइज हो जाएगी। ट्वेल्थ पे चलते हैं, कॉस स्क्वायर का इंटीग्रेशन वैसे तो हमें पता नहीं, बट हमने क्या किया था, जब भी कॉस स्क्वायर का इंटीग्रेशन आया था तो हमने कॉस स्क्वायर का फॉर्मूला लगा दिया था, one plus cos two x by two. अब इसमें इंटीग्रेट करके upper limit minus lower limit put कर देंगे, है ना बच्चे। तो वन बाई टू बाहर, वन का integration x, cos two x का integration sine two x by two, और फिर उसके बाद upper limit minus lower limit. तो जब आप पाई बाय टू पुट करोगे तो आपका आंसर ये तो पाई बाय टू आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पे two into pi by two sine pi zero होता है, लोअर लिमिट में ज़ीरो पुट करेंगे तो ये ज़ीरो और साइन ज़ीरो भी ज़ीरो, तो आपका आंसर आ जाएगा finally pi by two into half, तो पाई बाय फोर। ठीक है, थर्टीन में क्या कर सकते हैं, देखो थर्टीन भी एक स्पेशल फॉर्म थी, वन मार्क में मैंने बताई थी, नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर मिल रहा है आपको। देखो एक्स स्क्वायर प्लस वन का डेरिवेटिव क्या होता है, एक्स स्क्वायर प्लस वन का डेरिवेटिव होता है टू एक्स, तो टू से डिवाइड मल्टीप्लाई कर दिया। नीचे वाले का डेरिवेटिव अगर ऊपर मिल रहा है तो कौन सी फॉर्म हुई, लॉग ऑफ द डिनोमिनेटर, कर दिया लॉग ऑफ द डिनोमिनेटर। और अब upper limit minus lower limit कर दो, तो क्या आंसर आ जाएगा आपका, half common log of three का square nine plus one log ten minus two का square four plus one log five. Log a minus log b की प्रॉपर्टी से ही आ जाएगा log ten by log five, log ten by five log two. तो ये आपका आंसर हो गया है ना। क्वेश्चन तो बहुत ईजी है। फोर्टीन क्वेश्चन में चलते हैं फटाफट। क्वेश्चन फोर्टीन है टू एक्स अपॉन क्या था, two x plus three upon five x square plus one, zero से वन। तो ना मैं इसको अलग कर लेता हूँ। एक वाले में तो नीचे वाले का डेरिवेटिव बना देंगे ऊपर, कैसे, नीचे वाले का डेरिवेटिव टेन एक्स है, तो मैंने क्या किया फाइव से डिवाइड और फाइव से मल्टीप्लाई, तो नीचे वाली टर्म का डेरिवेटिव मिल रहा है हमें। और यहाँ पे आप अगर थ्री बाई फाइव कॉमन ले लो तो ये बन रहा है d x upon x square plus one by five, और वन बाई फाइव को क्या लिख सकते हैं आप, वन बाई फाइव को लिख सकते हैं वन बाई रूट फाइव का होल स्क्वायर। अब इंडिकेट कर दो तो पहले वाले पार्ट में हमारा आंसर आ जाएगा लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, इसमें हम upper limit minus lower limit कर देंगे। इसमें आ जाएगा आपके पास वन बाई ए, तो one upon one by root five, तो जो ऊपर जाके रूट फाइव हो जाएगा tan inverse of x upon a, तो x upon one by root five, जो रूट फाइव एक्स बन जाएगा। और फिर इसमें हम पुट कर देंगे upper limit minus lower limit, तो क्या आंसर आएगा वन बाई फाइव। जब वन पुट करेंगे ना बच्चे तो ये आ जाएगा लॉग सिक्स और माइनस लॉग ज़ीरो, मतलब लॉग वन, क्योंकि ये ज़ीरो हो गया, लॉग वन ज़ीरो होता तो ये एज इट इज़ रह जाएगा। और यहाँ पे ये एज इट इज़ रहने दो क्योंकि ऑलरेडी रेशनलाइज हुआ हुआ है, और ये हो जाएगा tan inverse of root five minus tan inverse of zero, tan inverse of zero zero होता है तो ऐसे ही छोड़ देते हैं। तो ये हमारा आंसर आ गया है ना। फिफ्टीन क्वेश्चन देंगे, फिफ्टीन भी ऐसे ही है। फिफ्टीन क्या है, फिफ्टीन है हमारे पास, फिफ्टीन है हमारे पास ज़ीरो टू वन में एक्स और ई की पावर एक्स स्क्वायर। तो आपको दिख रहा है कि एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव है ना, तो मैं इसको टू से मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया। अब यहाँ पे मैं लिख सकता हूँ इसको आ, कि ये बन रहा है, अगर मैं टू एक्स को पुट कर दूँ ना, मतलब मैं पहले इसको क्या करता हूँ इस वाले इंटीग्रेशन को कर लेता हूँ। वैसे ना सब्स्टिट्यूशन वाला पार्ट तो मुझे अगली बार बताना है अगले टोटल में, बट फिर भी समझा देता हूँ। एक्स स्क्वायर को हम पी पुट कर देंगे या ई की पावर पूरे को ही पी पुट कर दो। तो ई का डेरिवेटिव क्या होता है? ई की पावर डेरिवेटिव ये एज it is आता है, एक्स स्क्वायर का डेरिवेटिव टू एक्स हो जाता है इक्वल टू डी पी। तो ये पूरा क्वेश्चन क्या बन गया? डी पी। अभी ना अगली क्लास में हम पढ़ेंगे कि हम जब सब्सटीट्यूशन करते हैं तो लिमिट भी कर यूज़ कर लेते हैं, रिप्लेस कर लेते हैं, बट अभी क्योंकि हमने नहीं किया तो सीधा इसका आंसर पी हो जाएगा और फिर पी की वैल्यू पुट कर देंगे। पी की वैल्यू क्या है? ई की पावर एक्स स्क्वायर और फिर इसमें upper limit minus lower limit कर देंगे। मतलब नॉर्मली इंटीग्रेट किया और जो रिजल्ट आ गया उसमें हमने एक्स की जगह पहले वन पुट कर दिया और फिर ज़ीरो पुट कर दिया, तो ये आंसर आ गया ई की पावर वन माइनस वन। ठीक है, ठीक है। उसके बाद करते हैं अगला क्वेश्चन, जल्दी से ख़त्म करते हैं इसको फटाफट। सिक्सटीन क्वेश्चन में देखो क्या हो रहा है, ऊपर नीचे पावर बराबर है, तो पावर बराबर है तो हम क्या करेंगे, पहले ना मैं फाइव को बाहर ले जाता हूँ। अब ऊपर एक्स स्क्वायर है, पावर ऊपर नीचे बराबर है तो ऑब्वियसली लॉन्ग डिवीजन से डिवाइड करना था, या फिर ट्रिक क्या थी, मैंने क्या किया four x plus three add कर दिया। अब ऐड किया है तो माइनस भी करना पड़ेगा, तो ये आपकी ना सेवन पॉइंट फोर वाली एक्सरसाइज बन जाएगी जिसमें हम नीचे वाले का डेरिवेटिव बनाते हैं। अब ये कट जाएगा तो वन का इंटीग्रेशन तो हो गया एक्स, और इसमें हम नीचे वाले का डेरिवेटिव ऊपर बनाते हैं ना, तो ये बन रहा है टू एक्स प्लस फोर। तो पहले मैंने टू कॉमन ले लिया, ठीक है, फाइव तो दोनों के साथ होगा, तो यहाँ लिख देता हूँ मैं two x plus three by two, four add किया और माइनस किया, याद होगा आपने तो सेवन पॉइंट फोर वाली एक्सरसाइज वाला ट्यूटोरियल मेरा देख लेना, ठीक है। अब ये डेरिवेटिव बन गया तो टू एक्स प्लस फोर को अलग ले लिया, तो मेरे पास हो गया five x minus ten two x plus four, और नीचे वाले का डेरिवेटिव बन रहा है, मतलब पहले ना नॉर्मली इंटीग्रेट कर देंगे जैसे करते हैं। उसके बाद क्या बचा, three by two minus four, तो three by two minus four कितना हो जाएगा, three minus eight by two minus five by two, और एक फाइव बाहर है तो minus twenty five by two, और टू भी बाहर है एक तो, है ना, तो ये बन जाएगा आपके पास एक्चुअली माइनस टेन है, एक तरह से ही कह सकते हैं, माइनस टेन है बाहर, तो माइनस माइनस प्लस, तो प्लस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा ये, तो प्लस ट्वेंटी फाइव हो जाएगा ये, और यहाँ बच गया d x upon x square plus four x plus three, इसको परफेक्ट स्क्वायर बना देंगे, तो हमारे पास क्या इंटीग्रेशन आ गया, five x minus ten log of x square plus four x plus three, plus twenty five. इसको परफेक्ट स्क्वायर कैसे बनाते हैं? जो भी एक्स का कोफिशिएंट होता है उसके हाफ का स्क्वायर ऐड करते हैं, तो फोर का हाफ हो गया टू, टू का स्क्वायर ऐड किया फोर, तो three minus four minus one हो गया। X square minus a square का फॉर्मूला लगा देते हैं, तो क्या आ जाएगा आंसर? आपका आंसर आ गया। अभी मैं नॉर्मली इंडिकेट कर रहा हूँ, बाद में पुट कर दूंगा इसमें, ठीक है। Five x minus ten log of x square plus four x plus three और उसके बाद था ट्वेंटी फाइव, और फिर ना x square minus a square का फॉर्मूला लगा देंगे, तो क्या फॉर्मूला होता है? One by two a log of x minus a, तो एक्स प्लस टू में माइनस वन करेंगे तो आ जाएगा एक्स प्लस वन और नीचे आ जाएगा एक्स प्लस थ्री। अब ये इंटीग्रेट हो गया। अब यहाँ पे आप लिमिट पुट कर दो, क्या लिमिट थी देखें एक बार, लिमिट थी वन से लेकर टू तक, तो पहले आप टू पुट कर दोगे जहाँ हर जगह, और फिर टू। और एक चीज़ और कर सकते हो आप, इंडिविजुअली भी कर सकते हो, जैसे फाइव है, यहीं पे पहले अपर लिमिट टू पुट कर दी और माइनस वन कर दी, एक एक करके भी कर सकते हैं। यहीं पे भी पहले टू पुट कर दी तो टू का स्क्वायर फोर, फोर और एट ये ट्वेल्व और ये फिफ्टीन, माइनस वन पुट किया तो फोर और थ्री सेवन और एक आठ, लॉग एट हो गया। और फिर ट्वेंटी फाइव बाई टू ये हो गया लॉग ऑफ, पहले टू पुट किया तो two plus one three by five, उसके बाद वन पुट किया तो लॉग टू बाई फोर, और फिर इसको हम सॉल्व कर देते हैं, कितना आ जाएगा, पहले पार्ट से फाइव, दूसरे पार्ट से आ जाएगा log fifteen by eight, fifteen आएगा ना, फोर टू द एट और फोर ट्वेल्व और थ्री फिफ्टीन, और वन पुट करने पे सेवन आ रहा था, सेवन प्लस वन आ रहा था, और ये आ जाएगा twenty five by two log of, ये कट गया वन बाई टू पे, तो three by five upon one by two log a minus log b की प्रॉपर्टी लगा दी, तो फाइनल आंसर आ गया प्लस यहाँ पे टेन बी इंटू है और twenty five by two log of six by five, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ गया। तो देखिए आप, है ना, क्वेश्चन तो मुश्किल नहीं है, बट वो पुरानी वाली अप्रोच चल रही है, ठीक है। बट दो क्वेश्चन और फटाफट कर लेते हैं और फिर इसको फिनिश करेंगे, ठीक है। ठीक है बच्चे, अगला क्वेश्चन देखते हैं, सेवनटीन क्या है, इसको पहले नोट कर लेते हैं। सेवनटीन क्वेश्चन क्या है देखिए, integration two sec square x, sec square x का तो इंटीग्रेशन हमें पता ही है क्या होता है, टेन एक्स होता है, plus x cube plus two plus x cube plus two और जीरो से लेके पाई बाई फोर तक। तो कोई मुश्किल थोड़ी है, नॉर्मली इंटीग्रेट करेंगे।
तो two as it is, sec square का integration tan x, x cube का एक्स फोर बाई फोर और टू एक्स का टू का टू एक्स। अब आप लिमिट पुट कर दो, पहले आप अपर लिमिट पुट कर देंगे तो ये आ जाएगा tan pi by four one, और फिर लोअर लिमिट पुट करेंगे यहीं पे ही, पहले ना यहीं कर दिया करते हैं, ठीक है, तो यहीं करते थे ज़्यादा ईजी है। तो tan pi by four one, tan zero zero, तो ये पार्ट खत्म हो जाएगा। उसके बाद one by four, pi by four की पावर फोर करेंगे तो पाई की पावर फोर और फोर की पावर फोर हो जाएगा चार सोलह sixty four two fifty six, minus zero पे तो ज़ीरो हो जाएगा, और फिर यहाँ पे टू पाई बाय फोर और फिर ज़ीरो। तो आपका फाइनली आंसर कितना आ गया, टू प्लस पाई की पावर फोर अपॉन एक हज़ार चौबीस प्लस पाई बाय टू। तो ये क्वेश्चन हो गया है ना, समझ रहे हैं बात? ओके, एटीन क्वेश्चन क्या देखें फटाफट। ये तो बहुत आसान है, ये तो किसी चीज़ का फॉर्मूला होता है, अगर आप नोट करो, है ना। अगर आप माइनस कॉमन ले लो, अगर आप माइनस कॉमन ले लो यहाँ से, यह ज़ीरो से pi by two minus common ले लो, तो ये बन जाएगा cos square x by two minus sine square x by two. और आपको पता है cos square theta minus sine square theta, ये तो फॉर्मूला होता है कॉस टू थीटा का, तो कॉस एक्स बन जाएगा ये। तो बेसिकली आपको कॉस एक्स का इंटीग्रेशन करना है, और कॉस एक्स का इंटीग्रेशन क्या होता है, साइन एक्स। और फिर इसमें आप upper limit minus low limit put कर दो, तो क्या आंसर आ जाएगा आपका, sine pi minus sine zero, तो आपका आंसर ज़ीरो आ जाएगा, ठीक है। ओके, ये दो क्वेश्चन फटाफट हो जाएंगे, तो मैं यहीं पे आंसर सॉल्व करा देता हूँ। One upon one plus x square का इंटीग्रेशन होता है टेन इनवर्स ऑफ एक्स, हमने कर दिया टेन इनवर्स ऑफ एक्स, फिर अपर लिमिट पुट कर दी और फिर लोअर लिमिट, तो tan inverse of root three होता है पाई बाय थ्री पे, minus tan inverse of one होता है पाई बाय फोर पे, सिक्सटी में से फोर्टी फाइव गए तो fifteen degree pi by twelve, तो पाई बाय ट्वेल्व आपका आंसर आ गया। यहाँ पे अभी हमने किया था, अगर मैं नाइन कॉमन ले लूँ तो ये बन जाएगा d x upon two by three का whole square plus x square. तो कौन सी फॉर्म लग रही है, ये फॉर्म लग रही है one by a one upon two by three tan inverse of x by a, और फिर इसमें हम पुट कर देंगे टू बाई थ्री फिर ज़ीरो, क्या आ जाएगा वन बाई सिक्स। पहले जब टू बाई थ्री पुट करेंगे तो टेन इनवर्स ऑफ वन आ जाएगा, pi by four, zero put करेंगे तो ज़ीरो आंसर आ जाएगा, तो पाई बाई ट्वेंटी फोर आपका आंसर आ गया। तो ये क्वेश्चन तो बहुत ही आसान थे, है ना। अब बचता है नाइनटीन वाला पार्ट और ट्वेंटी पार्ट। नाइनटीन में भी ना आप अलग अलग कर देना बच्चे, कैसे अलग अलग कर देना, six x upon x square plus four.
और three upon x square plus four, है ना। ये हमारा क्या था, सिक्स एक्स प्लस थ्री था ना, और एक्स स्क्वायर प्लस फोर और थ्री और ज़ीरो से लेकर टू तक। तो फर्स्ट वाले में तो आप ना नीचे वाले का डेरिवेटिव बना सकते हो, थ्री कॉमन ले लेते हैं, और अगले वाले में यहाँ पे आप फॉर्मूला बना सकते हो। तो पहले वाले पार्ट का आंसर आ जाएगा लॉग ऑफ डिनोमिनेटर, और अगले वाले में आ जाएगा one by a tan inverse of x by. पहले आप अपर लिमिट पुट करोगे तो ये आ जाएगा टू का square four, four four eight, minus zero put करोगे तो आ जाएगा लॉग फोर, ये आ जाएगा टेन इनवर्स ऑफ वन और माइनस ज़ीरो, तो पाई बाई फोर। तो आपका आंसर आ गया थ्री। और इसमें ना आप क्या करो, लॉग ए बाई पी की प्रॉपर्टी लगा देते हैं, तो ये बन जाएगा log two plus three by four into pi by four. तो हमारा आंसर फाइनली आ गया three log two plus three pi by eight, ख़त्म। और ये वाला क्वेश्चन ट्वेंटी पार्ट तो बहुत आसान है, एक्स ई एक्स में बाई पार्ट्स लगा देते हैं। ट्वेंटी क्वेश्चन तो बहुत ईजी है, है ना। क्या करेंगे इसमें, हमने यहाँ पे ये दिया हुआ है आपको ज़ीरो से वन एक्स ई एक्स और ज़ीरो से one sine pi x by four, ये दिया हुआ है, ठीक है। तो एक्स ई एक्स में तो बाई पार्ट्स लग जाएगा, है ना, आईलेट रूल। तो ये सेकंड फंक्शन, ये फर्स्ट फंक्शन। तो रूल कहता है भाई first function as it is, second का इंटीग्रेशन माइनस फर्स्ट का डेरिवेटिव, एक्स का डेरिवेटिव वन, ई एक्स का इंटीग्रेशन ई एक्स और फिर से ई एक्स का इंटीग्रेशन ई एक्स। ये तो आपने मेरा ट्यूटोरियल में देख भी लिया होगा, है ना। अब साइन का इंटीग्रेशन तो क्या होता है, कॉस, तो ये आ जाएगा cos pi x by four और फिर pi x by four with negative sign और फिर एंगल के डेरिवेटिव पाई बाई फोर से डिवाइड कर देंगे। तो हमारे पास क्या आंसर आ गया, x minus one e x, इसमें हम पुट करेंगे ज़ीरो से वन और ये आ जाएगा four by pi cos pi x by four, इसमें भी पुट करेंगे ज़ीरो से वन। तो जब आप पहले ना वन पुट करोगे तो वन माइनस वन ज़ीरो हो जाएगा, फिर माइनस ज़ीरो पुट करोगे तो ये आ जाएगा माइनस वन ई की पावर ज़ीरो, ये आ जाएगा cos pi by four minus cos zero, तो ई की पावर ज़ीरो वन होता है, cos pi by four one by root two होता है, और कॉस ज़ीरो वन होता है। तो हमारा फाइनली आंसर आ गया one minus four by pi root two और फिर minus minus plus four by pi और ये हमारा आंसर हो गया। तो इस तरह से हमने डेफिनेट पार्ट का आइडिया तो ले लिया और इसकी एक्सरसाइज भी कर डाली। ज़्यादातर इस पे क्वेश्चन बेस्ड वन या टू मार्कर आते हैं। तो अगली बार ऐसे ही क्वेश्चन हम करेंगे और सब्सटीट्यूशन से करेंगे। ठीक है बच्चे, इसको रिवाइज कर लेना। Thank you.